दोस्तों क्रिकेट की किराब में एक शब्दिया टर्म फैप 4 है क्या आप जानते हैं कि इसमें कौन से खिलाडी शामिल होते हैं यदि आप भी हमारी तरह क्रिकेट के फैन हैं तो आपको ज़रूर फैप 4 के बारे में जानना चाहिए दोस्तों फैप 4 में केवल उन चार खिलाडियों को शामिल किया जाता है जो पिछले करीब एक दशक से क्रिकेट में लगातार बहतरीन प्रदर्शन कर रही होते हैं मौजूदा समय में फैप 4 में भारत का एक मात्र धुरंधर खिलाडी विरात कोली शामिल है इनके अलावा आस्ट्रेलिया के स्टीव स्मिथ, नूजिलेंड के केन विलियमसन और इंगलेंड के जो रूट फैप 4 में शामिल है लेकिन आपको यह जानकर हैरानी होगी कि वर्ल्ड कप 2019 के बाद से वंडे इंटरनेशन क्रिकेट में जिस खिलाडी ने सबसे अच्छा प्रदर्शन किया है वह फैप 4 का अभी तक हिस्सा नहीं बन पाया जबकि इस खतरनाग बल्लेबाज ने 2019 के वर्ल्ड कप के बाद से वंडे इंटरनेशन क्रिकेट में आच शतक जड़ दिये हैं जबकि फैप 4 में शामिल विराट कोहली, स्टीव स्मित, केन विलियमसन और जो रूट सभी ने मिलकर कुल 9 शतक जड़े हैं यहां तक कि दो बल्लेबाज तो फैप 4 में ऐसे हैं, जनोंने साल 2019 के बाद से अभी तक एक भी शतक नहीं जड़ा हैं इन में एक नाम जो रूट का है, जबकि दूसरा नाम न्यूजिलेंड के कप्तान केन विलियमसन का है हालांकि इन दोनों ही बल्लेबाजों ने वंडे इंटरनेशन क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 के बाद से बहुत ही कम इंटरनेशन मैच खेले हैं लेकिन दोनों ने कम से कम 15-15 मुकाबले तो 2019 के बाद खेले ही हैं हालांकि फैप 4 में विराट कोहली अभी टॉप पर हैं इन्होंने वर्ल कप 2019 के बाद 5 शतक जड़ दिये हैं जबकि फैप 4 के स्टीव स्मित के बल्ले से 4 शतक निकले हैं दोस्तों आपको बता दे ये खिलाडी कोई और नहीं बलकी पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम है बाबर आजम इन दिनों बहतरीन फॉर्म में है और ये फैप 4 के सभी खिलाडियों को अकेले दम पर ही तक कर दे रहे हैं यदि बाबर आजम के औसद की बात करे तो इनका औसद भी फैप 4 में शामिल खिलाडियों से ज्यादा है बाबर आजम का रन रेट अभी 72 से ऊपर का है जबकि फैप 4 के स्टार बल्लेबाज विराट कोहली का रन रेट 46 फीसदी स्टीव स्मित का औसट 69 फीसदी केन विलियमसन का 46 फीसदी वही जो रूट का 35 फीसदी है यदि रनों की बाद की जाए तो बाबर आजम रनों के मामले में भी इनसे बहुत आगे है उन्होंने वर्ष 2019 के बाद से 1878 रन बनाए है जबकि विराट कोहली ने 1612 रन फैप 4 के स्टीव स्मित ने 1129 रन बनाए है केन विलियमसन और जो रूट तो 500 का आकड़ा भी पार नहीं कर पाए लेकिन अर्धश तक के मामले में फैप 4 का एक मात्र बल्लेबाज विराट कोहली है जनोंने बाबर आजम की बराबरी की है दोनों के 11-11 अर्धश तक है दोस्तों क्या बाबर आजम को इंगलेंड के जो रूट की जगह फैप 4 में शामिल किया जाना चाहिए या नहीं कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दे यदि इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक वक्रिकेट हिमाल्याज यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके हमें अपना प्यार जरूर दे